पहली सुर्खी संयुक्त राष्ट्र परिषद से है। भारत ने कल संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी यूएनएससी की अध्यक्षता आधिकारिक तौर पर संभाली। भारत को दिसंबर के महीने के लिए यूएनसी, यूएनएससी का अध्यक्ष बनाया गया है। इस दौरान यूएन में भारत की पहली महिला स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज ने भारत में लोकतंत्र पर सवाल उठाने वालों को दो टूक जवाब दिया। सुनिए उनका बयान।
We don't need to be told what to do on democracy. India is perhaps the most ancient civilization in the world, as all of you know. In India, democracy had roots going back to 2,500 years. 2,500 years. We were always a democracy. The Shakyas and the Lichavis, to those of my Indian friends who are here. And coming down to very recent times, we have all, all the pillars of democracy that are intact. Legislature, executive, judiciary, and the fourth estate, the press, and a very vibrant social media. So the country is the world's largest democracy, as you know.
आगे रुचिरा ने यह भी कहा कि हम हर पाँच साल में चुनाव के रूप में दुनिया की सबसे बड़ी लोकतांत्रिक प्रक्रिया को भी आयोजित करते हैं। दूसरी सुर्खी, इसका संबंध छत्तीसगढ़ से। छत्तीसगढ़ के जगदलपुर में आज बड़ा हादसा हुआ। जगदलपुर मुख्यालय से 11 किलोमीटर दूर ग्राम मालगांव में छुई खदान अचानक धंस गई। इसकी चपेट में आने से अब तक सात लोगों की मौत हो गई है। Lallantop Show लिखे जाने तक जो जानकारी आई थी उसके मुताबिक खदान में अभी करीब पांच लोगों के और फंसे होने की आशंका है। पुलिस और एसडीआरएफ की टीमें मौके पर मौजूद हैं और रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। तीसरी सुर्खी दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से आई। बीते दिन से सोशल मीडिया पर जेएनयू कैंपस की कुछ तस्वीरें वायरल हैं। इसमें दीवारों पर ब्राह्मण भारत छोड़ो, ब्राह्मणों कैंपस खाली करो जैसे नारे लिखाई लिखे दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा वैश्य समुदाय को लेकर भी कई आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया गया है। फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ तो लोगों ने इस पर नाराजगी भी दिखाई, अलग-अलग किस्म की प्रतिक्रियाएं आई। इसमें अपडेट यह है कि जेएनयू की वाइस चांसलर शांति श्री धुलीपुड़ी का बयान आया है। उन्होंने कहा कि हम घटना की कड़ी निंदा करते हैं, इस पर गंभीरता से ध्यान दिया जा रहा है, ऐसी घटनाओं को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और जेएनयू प्रशासन इंक्वायरी कर रहा है। इस बीच सामाजिक कार्यकर्ता और सुप्रीम कोर्ट के वकील विनीत जिंदल ने दिल्ली में अनजान व्यक्तियों के खिलाफ आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए और बी, पाँच सौ पाँच, पाँच सौ छह और चौंतीस के तहत शिकायत दर्ज कराई है। सोशल मीडिया पर तो इसके बाद से प्रतिक्रियाओं का दौर चल ही रहा है। चौथी सुर्खी उत्तर प्रदेश से है। यूपी के कानपुर की सीसामऊ विधानसभा से विधायक और समाजवादी पार्टी के नेता इरफान सोलंकी, इन्होंने आज पुलिस कमिश्नर के दफ्तर में जाकर सरेंडर कर दिया। इसकी नौबत क्यों आई? इरफान को क्यों अपने भाई रिजवान सोलंकी के साथ कानपुर के पुलिस कमिश्नर ऑफिस में जाना पड़ा?
वो लंबे वक्त से फरार चल रहे थे। कोर्ट ने उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी कर रखा था, इसीलिए वो कमिश्नर बीपी जोगदंड के ऑफिस में पहुंचे। पर सरेंडर करने पहुंचे तो Facebook पेज पर लाइव भी थे और समर्थकों के साथ भी। आज तक न्यूज चैनल से जुड़े सिमर चावला की रिपोर्ट के मुताबिक कानपुर पुलिस ने 8 नवंबर को इरफान और रिजवान सोलंकी पर एक महिला के साथ भूमि विवाद के बाद दंगा और आगजनी करने का मामला दर्ज किया था। महिला ने लोगों पर उसके घर को जलाने का इल्जाम लगाया था। एफआईआर शहर में डिफेंस कॉलोनी जाजमऊ की नजीर फातिमा की शिकायत के आधार पर दर्ज की गई। केस दर्ज करने के बाद पुलिस की टीम ने सपा विधायक और उनके भाई के घर छापेमारी की, लेकिन वो मौके पर नहीं मिले थे। इसके अलावा सपा विधायक इरफान सोलंकी पर फर्जी आधार कार्ड का इस्तेमाल कर हवाई यात्रा करने का केस भी दर्ज किया गया है। पुलिस का दावा, आधार कार्ड में तस्वीर इरफान की लेकिन नाम अशरफ अली का लिखा था। पांचवी सुर्खी देश की संसद से आई। इस बार संसद का शीतकालीन सत्र 7 दिसंबर से शुरू हो रहा है और इसे मौजूदा संसद भवन में ही आयोजित किया जाएगा। कुल 23 दिनों तक चलने वाले सत्र में 17 बैठकें होंगी। सत्र में बहुराज्य सहकारी समितियों की जवाबदेही बढ़ाने और चुनावी प्रक्रिया में सुधार करने वाले बिल समेत 16 नए बिल पेश करने की योजना है। पीटीआई की रिपोर्ट के मुताबिक इस दौरान नेशनल डेंटल कमीशन बिल को भी पेश किया जा सकता है। इस बिल में एक नेशनल डेंटल कमीशन को बनाने और डेंटिस्ट एक्ट 1948 को खत्म करने का प्रस्ताव है। इस दौरान हमारा कार्यक्रम शुरू होगा संसद में आज, जिसमें आप विस्तार से गतिविधियां जो हुई हैं संसद के दोनों सदनों में उनके बारे में जान सकते हैं और जो भी महत्वपूर्ण बिल संसद के पटल पर रखे जाएंगे उनके बारे में भी विस्तार से Lallantop आपको बताएगा। छठवीं सुर्खी लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन यानी LIC से जुड़ी है। जब म्यूचुअल फंड्स Adani Group की कंपनियों में निवेश से किनारा कर रही हैं, इस दौर में सरकारी बीमा कंपनी LIC ने Adani Group में खूब इन्वेस्टमेंट किया है। Indian Express अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक सितंबर 2020 के बाद से सिर्फ 8 तिमाहियों में LIC ने Adani Group की शेयर मार्केट में लिस्टेड 7 में से 4 कंपनियों में अपनी हिस्सेदारी तेजी से बढ़ाई। इतना ही नहीं, अडानी समूह की एक कंपनी में तो LIC ने दिल खोलकर निवेश किया और इस कंपनी में अडानी का निवेश 6 गुना तक बढ़ गया। आज की तारीख में Adani Group की 7 लिस्टेड कंपनियों में LIC की हिस्सेदारी की कुल बाजार मूल्य चौहत्तर हजार एक सौ बयालीस करोड़ रुपए है। यह अडानी समूह के कुल बाजार मूल्य का करीब तीन दशमलव नौ फीसदी है। Adani Group का कुल बाजार मूल्य यानी कारोबारी साम्राज्य अट्ठारह लाख अट्ठानवे हजार करोड़ रुपए का है। अडानी समूह की फ्लैगशिप कंपनी, ये कंपनी कौन सी है? अडानी एंटरप्राइजेज। इसमें LIC की हिस्सेदारी सितंबर 2020 में एक फीसदी से कम थी, जो बढ़कर चार दशमलव जीरो दो फीसदी हो गई। अडानी टोटल गैस में LIC की हिस्सेदारी एक फीसदी से बढ़कर पाँच दशमलव सात सात फीसदी हो गई। अडानी ट्रांसमिशन में दो दशमलव चार दो से बढ़कर तीन दशमलव चार छह। अडानी ग्रीन एनर्जी में पहले हिस्सेदारी एक फीसदी थी, जो अब बढ़कर एक दशमलव एक पाँच फीसदी हो गई। एकमात्र कंपनी अडानी पोर्ट से जहां LIC की हिस्सेदारी पहले भी नौ दशमलव छह एक फीसदी थी और अब भी उतनी ही है। हालांकि दो अन्य कंपनियां अडानी पावर और अडानी विल्मर में भी LIC की हिस्सेदारी एक परसेंट से कम है। अडानी समूह की कंपनियों में LIC की हिस्सेदारी में पिछले दो बरस में करीब 10 गुना का इजाफा हुआ है। सितंबर 2020 में अडानी समूह में LIC की हिस्सेदारी 7,304 करोड़ थी, जो सितंबर 2022 में बढ़कर चौहत्तर हजार एक सौ करोड़ रुपए हो गई। 30 जून 2022 तक की LIC ने शेयर मार्केट में करीब 9.3 लाख करोड़ रुपए का निवेश कर रखा है, जिसमें 7.8 फीसदी का निवेश सिर्फ अडानी समूह की कंपनियों में है। यह आंकड़ा गुरुवार 1 दिसंबर को बंद बाजार भाव के हिसाब से लिया गया है। इस पर भी अलग-अलग प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। ये थी सुर्खियां। आखिरी में चलते हैं gujarat की तरफ। आज दूसरे चरण के चुनाव प्रचार के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बनासकांठा के कांकरेज, पाटन और आनंद जिले के सोजित्रा और फिर अहमदाबाद के सरसपुर में जनसभा की। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस पर निशाना साधा। सुनिए।
આ કોંગ્રેસની ટેવ કેવી હતી? લટકાના, અટકાના ઓર ભટકાના. તમારા ઘરમાં વડીલો હોય સિત્તેર વર્ષના, એસી વર્ષના, તો એમને પૂછજો કે તમે નાના હતા ત્યારથી નર્મદાનું નામ સાંભળતા હતા કે નહોતા સાંભળતા? તો એ કહેશે હા. તમે એમને પૂછજો કે નર્મદાનું પાણી આવશે એવું તમને કોંગ્રેસની બધી સરકારો કહીને ગઈ હતી કે નહોતી ગઈ? તો કહેશે હા. પણ કોઈ નર્મદાનું પાણી લાવ્યું નહોતું. એટલું જ નહીં, આ સરદાર સરોવર ડેમ ન બને એના માટે જેટલા રોડા નાખવાનો એ કોંગ્રેસે નાખ્યા હતા. અને જે લોકો સરદાર સરોવર ડેમને, જે લોકોએ સરદાર સરોવર ડેમને અટકાવ્યો હતો, કોર્ટ કચેરીઓમાં લઈ ગયા હતા, દુનિયામાંથી આપણને પૈસા મળે એના માટે બ-, બધું પ્રતિબંધો લગાવી દીધા હતા, એમને ખભે હાથ મૂકીને કોંગ્રેસના નેતા પદયાત્રા કરે. બોલો.
नरेंद्र मोदी के अलावा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भी मेहसाणा के बेचराजी और बीजापुर में जनसभाएं की। वहीं आम आदमी पार्टी की तरफ से आज पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने मोर्चा संभाला। मान ने साबरकांठा की ईडर में रोड शो किया और बिजली बिल जनता के बीच उछाले। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
भाई साहब इतने पड़े हैं, ये भाजपा वालों को दिखा देना जिन्होंने चार दिन पहले बिजली आपकी महंगी की है। एड्रेस भी पढ़ लेना। हमारे बातें नहीं करते, काम करके दिखाते हैं भाई सब काम करके दिखाते हैं। एक मार्च के बाद आपका बिल भी जीरो आएगा, संभाल के रख लेना इसको। सड़कें बनेगी, स्कूल बनेंगे, अस्पताल बनेंगे, बिजली का बिल जीरो, इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा, दुकानदार की तरक्की होगी, व्यापारी की तरक्की होगी। ये सब कुछ खा गए भाई साहब, सब कुछ खा गए।
तीसरा मोर्चा यानी कि कांग्रेस, gujarat के संदर्भ में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी चुनाव प्रचार किया। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
सत्ताईस साल से gujarat में किनकी सरकार है? बीजेपी की सरकार है। सत्ताईस साल हुकूमत करने के बावजूद भी अगर आप gujarat के लोगों को नौकरियां दिलाने के काबिल नहीं है, पानी की व्यवस्था करने में काबिल नहीं है, बच्चों के शिक्षण देने में भी काबिल नहीं है, लड़कियों के शिक्षा के लिए आप काम नहीं करते, तो फिर किस काम के हैं आप? मैं पूछता हूं, क्योंकि बार-बार कहा जाता है और उसमें देश के प्रधानमंत्री और राज्य के लोग भी यही बोलते हैं, हमारी डबल इंजन की सरकार है। भाई, डबल इंजन की सरकार होते हुए ये बार-बार फेल क्यों हो रहा है इंजन?
आपके ज्ञान की गहराई नापने के लिए आ गई है Lallantop क्विज। मौके पर दो जवाब और मौके पर ही पाओ इनाम। सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ Lallantop ऐप पर। याद रखो कक्का की बात जो कही गई है नॉलेज पर, हाल लगाओ हाल फायदा, दे लगाओ का फायदा। तो फटाक से डाउनलोड करो Lallantop ऐप और आ जाओ 9 बजे क्विज खेलने के लिए हमारे साथ।